हम जिसमें भी ट्रेड कर रहे हैं, हमें ये देखना है कि डिमांड की तरफ अक्षन जादा है या सप्लाई की तरफ अक्षन जादा है अच्छे खासा भाग जाता है, तब हमारी नजर उस पे आती है आरे ये तो आज के Top Gainers में है, आरे ये तो आज के Top Lossers में, ये तो अल्रेडी 5% बढ़ चुका है, अरे ये तो इतने दिन में 10% बढ़ चुका है, इसी को लेते हैं क्योंकि ये 10% बढ़ चुका है ये और बढ़ेगा, आज जिसको हम Price Action कह रहे हैं, पहले कहते थे भाव भग हैं मतलब प्राइश एक्षेन को कैसे यूज़ करती हूं? प्राइश एक्षेन हम सुनते हैं कि प्राइश एक्षेन प्राइश एक्षेन अलग-अलग तरीके से सुनें, action, cut, तो यहां पे भी action, cut, समझ जाएं, action मतलब action लेने का time आगया, cut मतलब position cut करने का time आगया, मेराज हमेशा ही कहना है कि indicators है, oscillators है, यह सब supportive है, ultimately हम price action देखते हैं, price action का मतलब क्या होता है, अब price action का मतलब, market में demand है या supply है, जो particular stock है या index है, हम जिसमें भी trade कर रहे हैं, हमें यह देखना है कि demand की तरफ action जादा है, या supply की तरफ action जादा है, हम continuously price movement देखते हैं, और क्या होता है, जब price भागने लगता है, और अच्छे खासा भाग जाता है, तब हमारी नजर उस पे आती है, अरे यह तो आज के top gainers में हैं, अरे यह तो आज के top losers में, यह तो already 5% बढ़ चुका है, अरे यह तो इतने दिन में 10% बढ़ चुका है, इसी को लेते हैं, क्योंकि यह 10% बढ़ चुका है, यह और बढ़ेगा, और बहुत पार ऐसा होता है, कि जैसे ही मैंने entry की 10% उपर, वो भाई साब तो वहीं अटक के हैं, नीचे भी आना सुरू हो जाते हैं, नहीं तो वहीं खड़े हो जाते हैं, अब मैं नहीं चलूँगा, क्यों, आपने बाई जो कर लिया, तो क्या मैंने कोई गलती की बाई करके, मैंने गलती ये की, कि जो स्टॉक ने इतना रन अप ले लिया, मैंने उसे एक बार भी देखना जरूरी नहीं समझा, कि ये रन अप कितने short period में हुआ, और अगर ये short period में हुआ है, तो जिन्होंने नीचे के भाव में बाई किया है, वो profit booking करने के लिए आएंगे न, तो कहीं ऐसा ना हो कि वो निकल रहे हैं और हम enter कर रहे हैं, वो तो फिर बहुत तकलीफ वाली बात हो जाएगी, ऐसी situation में bottom तो मुझे नहीं मिलेगा, मैं ये तो कह सकते हूँ कि bottom मुझे नहीं मिलेगा, बाई के लिए और सेलिंग के लिए टॉप नहीं मिलेगा, रिवर्सल एफेक्ट हो सकता है, बट बाउटम बाईंग और टॉप सेलिंग, बहुत थी कोई हजार ट्रेड में से एक ट्रेड ऐसा हो गया, कि मैंने टॉप में बेचा है, उसके बाद भाव पर नहीं गया हो, और मैंने बाटम में खरीदा होगा, जो उसका भाव उसके बाद नीचे नहीं गया, वट कोई हजार में से एक ट्रेड, नोट पॉसिबल, तो क्या देखना है मुझे, मुझे बेसिकली एक डिमांड और सप्लाई, अब मैं जो डिमांड देखती हूँ, वो कहा देखती हूँ, सपोर्ट के लेवल पे, मैं जो सप्लाई देखती हूँ, वो रिजिस्टेंस के लेवल पे, Let us say, मेरे पास variety of support zones है They can be ऐसे, price ऐसे move कर रहा है और यहीं पर बार-बार support ले रहा है फिर घूम रहा है तो यह एक support zone हो गया फिर मान लो, market नीचे जा रहा है मैंने bottom line बनाई और price ऐसे उसी को line को touch करके और घूम रहा है यह भी एक variety का support zone हो गया मान लो, कोई price उपर गया उपर जाके correct करता है as per fib retracement वो भी एक support zone हो गया अब इन में से कौन सा support zone मुझे use करना है कौन सा नहीं करना है तो price action के लिए मैं 1 degree या 2 degree लोवर भी जा सकती हूँ नहीं, तो demand है या नहीं support पे मुझे कुछ चीजें जो है बहुत पसंद आती है सबसे पहली बात जैसे ही दुकान खुलती है और अगर दुकान के बाहर clients की line लगी है purchasing के लिए तो entry के time पे आप खुश हो जाते हूँ अरे वह आस तो इतने buyers हैं मेरी दुकान के सामने की जैसे ही मैंने entry की थड़ा थड़ buying orders आ गए लोग आ रहे हैं खरीद रहे हैं तो अच्छा लगता है वैसे ही मैं भी market को देखती हूँ और किसी भी stock में जब support के पास में open और low nearby nearby का मतलब approximately half percent to one percent के असपास का मैं nearby कहती हूँ उससे ज़्यादा होता है तो मैं छोड़ देती हूँ और ये मैं देखती हूँ market को settle down होने के बाद 15-20 मिनट छोड़ देते हैं market को settle down होने के लिए उसके बाद हाँ मानती हूँ बहुत सारे stock 15 मिनट में ही भाग जाते हैं लेकिन कुछ ऐसे stocks हैं जो भाग जाते हैं या भाग रहे हैं वो run up लेके वापस नीचे आ जाते हैं उसनी 15-20 मिनट में तो ऐसी situation में तो फसने के chance ज्यादा है ना ठोड़ आराम से काम कर लेंगे हमें कौन सा रोज के 10-20-25 शेर में काम करना है एक दो तीन शेर हाथ आ गए अच्छे खासे काम कर लिया इंट्राडे पोजीशनल जो भी है पोजीशनल में करते हैं हफते भर की position होल्ड करते हैं अच्छा return आ जाए निकल सकते हैं अच्छा बुरा तो सबकी pocket पे depend करता है ना बट on an average हम यह देखते हैं भाई week का 2-3% मिल जाया तो we are happy तो इसका मतलब यह नहीं कि महीने का 10-12% हो गया अगर महीने के overall loss भी है profit भी है सब मिला मिलो के 3-4% net में घर ले गए तो बहुत बड़ी बात हो गई लेकिन वही चीज discipline stop loss बहुत ज़रूरी है तो support के पास में open और low अगर nearby मिल जाता है मतलब क्या हुआ जैसे ही मैंने दुकान खोली buyers की line लगी हुई है buy कर रहे हैं और buyers कम नहीं हो रहे हैं क्यों क्योंकि 15-20 मिनिट निकल गए और low नहीं टूटा price वही पास में ही है ऐसी situation में मैं एक buy trade ले सकती हूँ अच्छा ये run up कितना होता है run up हमें जैसे 2-3% चाहिए तो एक छोटी सी चीज है जो मैं चार्ट पे दिखाती हूँ हमारा target और stop loss और based on price action अगर आप ये वीडियो अभी तक देख रहे हैं मतलब आप एक successful trader बनने के बारे में serious है और आप जैसे ही serious traders के लिए मैं लेकर आई हूँ मेरा 9 days का technical analysis mentorship program जो की 13th में से शुरू हो रहा है इस program में मैं आपके साथ live market को भी analyze करूँगी अपने trading setups share करूँगी और most importantly आपके सारे doubts solve करूँगी इसमें आपको personally भी मिलने का मौका मिल सकता है जहां पर आप directly discuss कर सकते हैं मेरे साथ में program की सारी details description में दी गई है तो जल्दी से ये mentorship program के लिए enroll कर ये चलिए अब वापस वीडियो में चलते हैं अभी ये एक stock है इसको replay mode में दिखा रही हूँ जिससे समझ में आये कि मैं कैसे करती हूँ let us say आज ये मेरे positive zone में है और positive zone में मुझे open और low nearby मिल गया तो open और low आप कहां देखेंगे यहां पे जहां भी मेरा cursor होगा यहां पे open high low close लिखा हुआ है तो यहां मैंने cursor लिया क्या price है open 518.45 और low है 518 जो कि मेरे half to 1% के अंदर अंदर आता है क्या यह मेरे buying zone में है RSI above 50 अब मैं RSI above 50 की बात क्यों कर रही हूँ क्योंकि open low है RSI भी above 50 है तो friends मैंने क्या है यह सारे videos record किये है जैसे जैसे आप लोग की request आती है demand आती है वैसे वैसे मैं videos बनाती हूँ और यह भी कहूंगी कि जो video आपको पसंद आए उसे like कीजिए तो मुझे भी यह समझ में आएगा कि आप लोग को concept topic बहुत अच्छे लगते है तो उनमें मैं advanced topics और लेके आउँगी मेरे पास जितना भी knowledge है ना मैं share करना चाहती हूँ तो comment में भी डाल दीजिए अगर आपको अपने कोई पसंद दीदा topic पे knowledge चाहिए इन charts, options जो भी है मैं बताऊंगी और ये videos भी देख लीजेगा i button क्लिक करके options के हैं और RSI पे जहां पे मैं अभी बात कर रही हूँ कि RSI अगर above 50 है तो अगर RSI above 50 है जी बिलकुल है RSI above 50 है अब RSI above 50 ओपन और लो अल्मोस्ट हो गया मैंने ये trade ले लिया नेटर से साड़े नौ बजे सबसे पहली बात मेरा इसमें पहला target क्या आएगा तो मैं क्या करती हूँ इसके लिए यहां से horizontal lines ट्रॉ करनी शुरू कर दूँगी जो previous swing highs है यह पहला previous swing हाई है उसके बाद का यह swing हाई है उसके बाद का यह swing हाई है तो यह सब देखते हुए मेरे पास क्या situation बन रही है target approximately 553rd target आ रहा है और इसको हम पकड़ रहे हैं लेटर से 522 या 525 क्या सबस भी पकड़ रहे हैं तो yes, okay हमारा stop loss चो आ रहा है वो around 10 रुपे का stop loss पहला target अगर है तो करीब 12-13 रुपे का पहला target है दूसरा target हमारा उससे भी करीब 10-12 रुपे उपर है और फिर उसके बाद हमारा उसके भी 8-10 रुपे उपर है करके हमारे पास 3 target हो गए अब हम इसमें आगे चलते हैं और मैं आपको दिखाती हूँ यह देखिए मेरा पहला target अच्छी हो गया उसके बाद दूसरा target की तरफ प्या गया जो चीज मुझे देखने मिल रही है 529.45 का open है यहाँ पर देखिए तो second day 529.45 का open है और 527.45 का low है मतलब open और low almost आज भी same है मेरे range में है RSI भी above 50 है मेरा कलका trade का अभी तक SL हिट हुआ नहीं है ओके अब यहाँ पे जो मेरा पहला target है मैं part profits book कर लूँगे इस part profit के लिए क्या है कि मैं क्यों book करती हूँ जिससे कि अगर मेरा stop loss बाद में hit हो जाता है तो बड़ा loss नहीं है अब price क्या बोल रहा है कि मैं resistance पे हूँ तो मैंने part profit book क्या अब next day जब market वापस open होता है फिर से open और low same है अब मैं so what is my action saying continue अभी तक market ने cut नहीं बोला है मुझे तो दिख रहा है कि जैसे ही third day होता है हम इसके नीचे stop loss ले आएंगे और plus मैंने part profits book किया हुआ ही है अब वापस resistance के past में close कर रहा है फिर थोड़ा सा profit book कर लेंगे फिर आगे चलते है third target की तरफ जाता है कि SL hit होता है देखते है वहीं पे है ना SL hit हुआ ये देखे है हमारा third target भी achieve हो गया और उसके बाद RSI B 70 के उपर है अभी तक market ने officially मुझे cut नहीं बोला है let's continue मैं cut cut करूंगी जब मुझे open और high almost same मिलेगा या मेरा trailing SL hit हो जाएगा जो कि इस line के नीचे अब मेरा trailing stop loss है तो let us go further इस line के नीचे close हुआ gap down मेरा SL hit हो गया trailing SL hit हो गया उसके बाद वो उपर गया कि नहीं गया उससे मुझे कोई लेना देना नहीं है मेरा trailing SL hit हो गया मतलब हो गया RSI 70 के नीचे आ गयी price is line के नीचे close हो गया I am done मेरे पास यह पूरी rally का अगर सारा पैसा नहीं भी आया है तो जो मुझे चाहिए था 2-3% तो उतना तो आ ही गया होगा तो price action जब आता है तो उस basis पे हमें trade लेना है action भी आ गया cut भी आ गया यह हो गया buying अब हम देखते हैं selling friends ऐसा है homework तो करना पड़ता है practice तो करनी पड़ती है जब हम अपने कुछ particular scripts follow कर रहे हैं जो हमारे trading portfolio में है या हमारे investment portfolio में है तो हम उनको थोड़ा बेच के वापस लेना भी पसंद करते है study तो करनी पड़ेगी तो यहाँ पर मुझे indication मिलता है सबसे पहले मैं दिखती हूँ indication है की नहीं है तो indication में price ने बनाया higher high और RSI ने बनाया lower high तो यह चीज मैंने जब study की मुझे दिखाई दे दी रात को previous day अब मेरी उस पे नजर एक दिन दो दिन तीन दिन रहेगी किस दिन वो open high देगा और open high pass में देगा तो मैं उसमें trade करूंगी और अगर stock है तो बेचके वापस भी ले सकती हूँ cash में भी कर सकती हूँ नहीं तो फिर short तो मैं F.O में ही कर सकती हूँ cash में तो intraday कर सकती हूँ but otherwise अगर मुझे लंबा hold करना है तो मैं या तो F.O में काम करो या फिर मेरे पास stock है तो वो बेचके बाद में ली सकती हूँ यह गिरा open और high almost same है 585 and 585 high का high है और अब जब यह बन जाता है तो जैसे मैं उपर जाते time targets बनाए यह मेरा stop loss रहेगा इसके उपर और यह मेरा पहला target रहेगा क्या यह target एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, almost seven days में यह target आ गया लेकिन दिल के बाद बताती हूँ अगर यह एक ही दिन में मुझे इतना एक या दो दिन में मुझे इतना fall दे देता है 1.5% और सच में तो अगर एक परसंट भी दे देता है 1.8% भी दिन में तो 90% traders जो है वो position काट के जाएंगे घर नहीं लेके जाएंगे लेकिन फिर भी अगर मैं rule based चलूँ तो rule based के हिसाब से मेरे हाथ में delivery है वो छोड़ दूँगी और ये मेरा पहला target होगा ये पहला target के बाद जैसे मैं draw करती हूँ वैसे ही draw करूँगी तो ये हुआ मेरा पहला target देखे इसको अब मैं थोड़ा और stretch करूँ तो यहां से यहां से सब यही आ रहा है ना पहला target मतलब ये अगर तूट गया कितना one two three अगर ये तूट गया तो fall आईगी बड़ी और जो आपको मुझे दिख भी रही है कि आईए मेरा second target होगा ये उसके पहले का swing लो सीधा आके वहीं रुका जैसे जैसे आता जाएगा मैं cover करते जाओंगी अच्छा eco tricks share करती हो अगर मालो अपने futures में बेचा है ये सिर्फ अगर futures में बेचा है तो कर सकते हैं और हाथ में पैसा होना चाहिए otherwise नहीं कर सकते तो futures में बेचा है एक lot तो यहाँ पे आके मैं आधी lot cash में buy करके कम कर सकती हो मतलब part profit booking कर लिया ये मैं buying में नहीं कर सकती F.O. में because मैं cash में short नहीं कर सकती फिर वापस जब ये second point आया और भी buy कर सकती हो और या फिर पूरा square off कर सकती हो जब square off करना होगा तो फिर मैं futures पूरा square off कर दूँगे cash में भी जो मेरे पास होगा वो भी square off कर दूँगे अगर मैंने short के हिसाब से cash में part profit booking की है तो तो ये एक और तरीका है कि हम part profit book कर सकते हैं अगर हम futures में short करते हैं part profit ही booking नहीं अगर मेरे पास हाथ में पैसा है और मुझे पूरी lot नहीं बेचनी है तो मैं जितने shares मुझे बेचने एक lot बेचके balance में cover कर सकती हूँ तो मुझे कोई बहुत बड़ी quantity नहीं बेचनी पड़ेगी बट हाथ में उसमें पैसा होना बहुत ज़रूरी है net में मेरा कम quantity भी short हो सकता है इस तरह से हम price देख रहे हैं और कितने अच्छे से action दिख रहे है यही चीज मान लो मेरे पास charts नहीं है और मैं screen को देखके कर रही हूँ तो screen पे भी तो मुझे open और high दिख रहा है या open और low दिख रहा है तो देखे कि आज किस दिन कौन सा open high कौन सा open low है और price जो है वो उपर चल रहा है कि नीचे चल रहा है वो देखने के लिए VWAP का भी use कर सकते हैं हम तो price action कहे तो ही action लेना है अगर price action नहीं कहे तो action नहीं लेना है अब मान लो यहाँ पे भी मुझे negative divergence मिला लेकिन यहाँ पे open high नहीं मिला अब यहाँ पे मुझे action नहीं मिला because opening के साथ में sellers नहीं आए है पहले market खुला buyers market को उपर ले गए फिर नीचे आया तो ऐसे में तो confusion हो जाता है मुझे चाहिए कि majority आज सुबह से हो क्या रहा है opening के साथ क्या हो रहा है तो वहीं से मैं trade को पकड़ना पसंद करती हूँ miss तो miss no problem लेकिन जब trade चाहिए तो इसी तरह से चाहिए और दूसरी बात ऐसा कुछ नहीं है कि मेरे सारे trades positive जाते हैं मेरे SL भी hit होते हैं लेकिन SL रखती हो hit होते हैं तो होते हैं can't help और इसी लिए SL hit होने देती हूँ क्योंकि market किसी के control में नहीं है मेरी study बहुत अच्छी है मैंने ये मान लिया कि I am the best ये मैं अपने आप में सोच सकती हूँ लेकिन मुझे थोड़ी ना पता है कि मेरे साब भी the best बहुत सारे लोग है उन्होंने क्या study कर रखा है और उससे भी बड़ी बात अगर कोई event हो गया अचानक से या मान लो कहीं से कोई selling या buying pressure आ गया वो तो मुझे नहीं पता ना ऐसी situation में मैं फस सकती हूँ मेरे अपने आप में best होने की कोई value नहीं रह गई ना तो इसलिए मुझे माकेट से कोई ego नहीं है भाई मैं best नहीं हूँ मैं अपना trade कर रही हूँ अपना पैसा निकाल रही हूँ मैं उसी में खुश हूँ मुझे अपना काम मिल जाता है बट एक बात है जो हमेशा से सुनती आई हूँ रिंग टाइम से सुन रही हूँ अपने grandparent से सुन रही हूँ पापा से, मम्मी से सबसे यही सुना है आज जिसको हम price action कह रहे हैं वो चीज को पहले कहते थे और आज भी कहते हैं भाव भगवान है मतलब price action is everything तो friends ऐसा है कि indicators है, oscillators है मतलब चाहे वो moving average हो चाहे वो RSI हो, चाहे वो MACD हो जो भी आप use करते हो even मैं भी वैसा ही करते हूँ वो लोग मुझे कितना भी indication दे दे negativity की जब तक price में मुझे वो action नहीं मिले, break out break down, support से reverse resistance से reverse with open high के pass वाला candle तब तक मैं trade नहीं लेती हूँ मतलब action की आवाज तो आनी चाहिए market से तभी action होगा तब तक action नहीं होगा Thank you